नमस्कार, मैं हूं प्रकाश तिवारी और आप सब देख रहे हैं india times. अ, हम इस समय राजनीतिक जो अ, परिचर्चा कर रहे हैं, लगातार लोगों से मिल रहे हैं, खास खास व्यक्तियों से आपको हम मिला रहे हैं, आप तक पहुंचा रहे हैं। तो आप लोगों को भी जानकारी होगी कि यूपी चुनाव में अब बहुत ज़्यादा देर नहीं है और अ, क्या तैयारी है, क्या अ, कि, कितने बड़े बड़े दल और छोटे छोटे दलों को लेकर के गठबंधन होने हैं, इन पर अ, खास चर्चा हम करते आए हैं। इसी में आज हमारे साथ एक मानवीय भारत पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष Mukteshwar ji हमारे साथ मौजूद हैं। आइए इनसे जानते हैं कि 2022 में ये क्या उथल पथल करने वाले हैं। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर, ये बताइए कि अ, ये आपने यहाँ पर जो हजरतगंज में जो अ, तैयारी कर रहे हैं, यहाँ पर लोगों जहाँ हम देख रहे हैं जैसा कि आपके साथ काफ़ी लोग बैठे हुए हैं, तो ये आपके पार्टी के हैं और कृपया इनके बारे में बताएं कि क्या अ, मंथन क्या चल रहा है 2022 को लेकर।
2022 का मंथन नहीं है ये समस्त राजनीतिक सामाजिक सुधार का मंथन है।
जी।
और अब राजनीतिक सामाजिक सुधार बिना राजनीतिक शक्ति और बिना राजनीतिक हैसियत से नहीं प्राप्त की जा सकती। तो हम राजनीतिक हैसियत के रूप में सकारात्मक लोगों को पहले जोड़ रहे हैं और उस जोड़ने की प्रक्रिया में आज आप भी मेरे पास आए हैं।
समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने कहा कुछ दिन पहले कि हम छोटे-छोटे दलों को लेकर के सरकार बनाने के मूड में हैं पूरी तरीके से, बड़े दलों से कोई अब अ, गठबंधन का कोई वो नहीं है, क्योंकि हाथी भी बैठ गई थी तो साइकिल पंचर हो गई थी, ऐसा लोगों का मानना था। तो छोटे-छोटे दलों में कहीं आप भी तो नहीं उनके साथ हैं?
छोटा दल किस आधार पर आप देखते हैं? राजनीतिक दल जो है जनता का प्रतिनिधि होता है। राजनीतिक दल विचारों से बड़ा होता है। राजनीतिक दल सत्ता की कुर्सी एक बार स्वाद चख लिया तो बड़ा नहीं हो जाता। नंबर दो, माननीय अखिलेश जी से आप पूछिए, छब्बीस सौ राजनीतिक दल हैं, सबका बायोडाटा देख लिया है कि कौन जात के आधार पर है, कौन धर्म पर है और किससे वो समझौता करने जा रहे हैं।
आपको क्या लगता है कि इस, अ, समाजवादी पार्टी की स्पेशली अगर हम बात करें, जैसा आपने उनके बारे में बोला कि समाजवादी पार्टी जो है ब- जातिगत आधार पर चल रही है और वो काम करती है।
जब एक पार्टी जातिगत आधार पर चल रही हो तो हम कोट करें। एक पुरानी कविता हम लोग बचपन में सुनते थे, कैलाश गौतम संभवतः लिखे थे, माई आन्हर बाबू आन्हर हमें छोड़ सब भाई आन्हर, एक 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 के दिया दिखाई बिजली अस बहो जाई आन्हर। आज तीन खंभे हैं लोकतंत्र के, विधायिका अंधी है, कार्यपालिका अंधी है, और विधायक एमपी ज़्यादातर अंधे हैं। बिजली या हम लोग सम्मान करते हैं न्यायपालिका की, वो भी अंधी है, मीडिया भी अंधी है। तो हमको आलोचना कराने के लिए आप बैठाए हैं, हमसे कुछ पूछिए। हम देश को और जनता को और उसकी शक्ति का एहसास कैसे कराएंगे और जनता को जनता की शक्ति कैसे वास्तविक रूप में दिलाएंगे। हम आलोचना के लिए नहीं बैठे।
क्या उद्देश्य है आपका पार्टी का, आपकी पार्टी का? डायरेक्ट हम आ जाते हैं मुद्दे।
मेरा सिर्फ मानना है भारतीय संविधान को सही रूप में लागू कर दिया जाए तो भारतीय जनता का जो कल्याण हो रहा है वो तुरंत दस गुना होने लगेगा।
तो अंबेडकर जी ने जो संविधान का निर्माण किया उससे यानी आप संतुष्ट नहीं है कहीं ना कहीं?
संविधान का निर्माण संविधान सभा ने किया, अंबेडकर जी की महत्वपूर्ण भूमिका है। हम वोट लेने के लिए झूठ नहीं बोलेंगे। ये अंबेडकर के जो लोग सबसे ज़्यादा विरोधी थे वही अंबेडकर की फोटो लगाए हैं। अंबेडकर ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे। संविधान बनाया संविधान सभा ने, पूरे देश के मर्मज्ञ लोगों ने बनाया और संविधान के में जो मूल अधिकार है और राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं उनको लागू कर दिया जाए, सभी गरीबों का कल्याण हो जाएगा, सबका कल्याण हो जाएगा और बहुत तेजी से देश का विकास होगा।
मानवीय भारत पार्टी और राष्ट्रीय अध्यक्ष जो हैं इनके Mukteshwar ji का आ, हम क्या माने कि सेल्फ डिपेंड होकर के 2022 का इलेक्शन 403 सीटों पर लड़ने के लिए रेडी हैं? फिर
अकेले कोई काम नहीं होता। हमारे जैसे बहुत से लोग हैं जो कि पहल नहीं कर रहे हैं, हम उनको अपने आगे करेंगे, उन लोगों को खोजेंगे और यहाँ भी कुछ लोग बैठे हैं, उन लोगों को खोजेंगे और हमारे आगे आगे वो चलेंगे। बहुत से लोग हैं और सब मिलकर बिना चुनाव लड़े तो राजनीतिक शक्ति मिलेगी नहीं, यह कहना बेईमानी होगी। हम शून्य पर हैं, लेकिन हम चार महीने में जब हमारे साथ तमाम सकारात्मक लोग हमारा नेतृत्व करेंगे तो आप देखिएगा ये लंबी लाइन बनेगी।
आपका एजेंडा क्या होगा अगर आप 2022 में चुनाव लड़ते हैं?
एक और केवल एक राजनीतिक सुधार, राजनीति में अच्छे लोग आ जाएं, हमारी प्रासंगिकता समाप्त। हमारी प्रासंगिकता तब तक है, हमारे दल की प्रासंगिकता तब तक है राजनीति में सुधार। अगर कोई अन्य दल, सभी दल आ जाते हैं और वो राजनीति में अच्छे लोगों को ले आते हैं और राजनीतिक राजनीति में नैतिकता का परिचय देते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। हमारा एकमात्र एजेंडा।
तो ये भ्रष्टाचार, महंगाई, ये जो महंगाई इतनी इतनी है, पेट्रोल डीजल की भी हो गई और कच्चे पक्के तेल सारी चीज़ों की हो गई, तो महंगाई से भी तो सर बड़ी बड़ी।
आप पत्रकार हो, आप जानते हो सबकी जड़ में क्या है, महंगाई के जड़ में क्या है?
और
सरकार से आप ये क्यों नहीं मांग करते कि टैक्स कम कर दे सर?
हाँ, दैत्य से हम मांग करें कि तुम जो है हथियार फेंक दो। पहले वो दैत्य अपना हथियार फेंके और हथियार वो लिया हुआ है और दैत्याकार उसके विचार हैं। कह तो रहे जाति और धर्म की राजनीति छोड़ दो, राजनीति में नैतिकता ले आओ, राजनीतिक स्तर पर ऊपर भ्रष्टाचार जो है समाप्त कर दो। आप कह रहे हैं कि हम मांग करके हम देश को ठीक कर लेंगे। हम ऐसी
अच्छा, अभी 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 आपने कुछ प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति को कोई लेटर लिखा था, वो किस चीज़ के लिए लिखा था, क्या मामला
चुनाव सुधार चुनाव सुधार के लिए, और तीनों ही अंधे और बहरे रहे। हाँ, एक मतलब औपचारिकता भी नहीं की कि उनका ज्वाइंट सेक्रेटरी हमारा जवाब दे देता, क्योंकि उनके पास जवाब नहीं था।
सर? अब ज़्यादा कुछ तो नहीं बचा हुआ है, आपने तो बहुत क्लियर ही कर दिया है कि हमारा उद्देश्य क्या है। तो सर बस इतना बता दीजिए कि मतलब ये उद्देश्य पूरा करने में जो है अब आपके आगे आज जो ये बैठे हुए आगे कल से क्या रणनीति होगी, मतलब क्या करें?
हम आपसे शुरू करते हैं, आप पत्रकार भी हो, आप देश के नागरिक भी हो।
जी
हमारी बात अगर अच्छी लगती है तो अगर पार्टी ज्वाइन कर सको पार्टी ज्वाइन करो, नहीं दस रुपये का हमको डोनेशन दो।
जी।
अगर अच्छी नहीं, और अगर दस रुपये आप नहीं देंगे तो मैं समझूंगा मेरी बात आपको ही अच्छी नहीं लगी।
नहीं नहीं सर, हमें तो बहुत अच्छी लगी, चुनाव में सुधार होना चाहिए।
नहीं, अगर अगर हाँ, अगर अच्छी लगी तो अच्छी बात का समर्थन करो। आप आगे चलोगे आगे आपको रखेंगे, बगल में चलोगे बगल में रखेंगे, आप छोटे हो पीछे चलोगे तब भी स्वागत है आपका।
बिल्कुल बिल्कुल जी। तो सर हम ये मान लें कि जो है आप सेल्फ डिपेंड होकर के आपकी पार्टी इलेक्शन में उतर रही है 2022 के।
सेल्फ डिपेंड शब्द मत कहिए, ये अहंकार और ईगो की बात मत करिए।
जी।
हम अकेले नहीं कुछ कर पाएंगे। मेरा अपना मानना है, मेरे जैसे अच्छी सोच के बहुत से लोग और सब मिलकर बिना चुनाव लड़े तो राजनीतिक शक्ति मिलेगी नहीं। यह कहना बेईमानी होगी। हम शून्य पर हैं, लेकिन हम चार महीने में जब हमारे साथ तमाम सकारात्मक लोग हमारा नेतृत्व करेंगे तो आप देखिएगा ये लंबी लाइन बनेगी।
आपकी अगर इस विधानसभा चुनाव 2022 के यूपी के अगर आपकी हम मान लेते हैं कि 40 सीटें आ गई और गठबंधन में आपको किसी को भी कोई भी पार्टी बीजेपी सपा या बसपा आती है उसको सपोर्ट करना हुआ, क्योंकि अकेले नहीं बन सकती 40 में 403 सीटें हैं, तो फिर सारी पार्टियों को तो आपने भ्रष्ट कहा, फिर आप किस आधार पर उनको सपोर्ट देंगे?
सत्ता हमारा दूसरा उद्देश्य है। प्रथम उद्देश्य है राजनीतिक सुधार। राजनीतिक सुधार की दृष्टि से जो चीज उपयोगी लगेगी हम अपने लोगों से विचार करके वो निर्णय लेंगे। दूसरी चीज, हम किसको सपोर्ट कर दें, जो लोग जाति और धर्म के आधार पर चुनाव लड़े होंगे, हम कैसे विष पिएंगे, हम विष पीने को तैयार नहीं हैं और हमारे लोग भी संभवतः हमको विष पीने को नहीं कहेंगे।
सर लेकिन ये तो हर जगह व्याप्त है, सारी पार्टियां लगभग लगभग कोई ब्राह्मण कार्ड खेल रही हैं, कोई दलितों का कार्ड खेल रही हैं, कोई यादव तो कोई जाट, तो अब फिर कैसे ऐसी परिस्थिति में आप जो है ये निर्णय ले पाएंगे?
देखिए ओम प्रकाश जी, बहुत स्पष्ट कर दें, अगर सारी पार्टियां ऐसा न कर रही होती तो हमको राजनीतिक दल बनाने की जरूरत क्या थी।
जी।
हम राजनीतिक दल इसीलिए बनाए हैं कि पार्टियां भटक चुकी हैं।
तो सर हम
अगर वो सभी रास्ते पर आ जाएं तो हम पार्टी डिजॉल्व कर दें, आज डिजॉल्व कर दें। अगर कोई पार्टी आवे और कहे मानवीय आधार पर हम आपके पूरे एजेंडे को स्वीकार करते हैं तो हम अभी शुरू कर रहे हैं, हम कहेंगे आप स्वीकार करिए, मैं आपके पीछे चलता हूं। क्या किसी में साहस है? किसी में साहस हो आके कहे कि हम आपकी पार्टी के एजेंडे को जात धर्म के आधार पर नहीं लड़ाएंगे, संस्थाओं का सम्मान करेंगे, हम भ्रष्ट लोगों को टिकट नहीं देंगे, हम जनता में शराब नहीं बांटेंगे, हम जनता को पैसा से प्रलोभित नहीं करेंगे, हम पंचायतों को किम कर्तव्य विमूढ़ नहीं करेंगे। कोई आके कहे हम पार्टी डिजॉल्व कर देंगे, उस पार्टी के साथ हो जाएंगे, पीछे पीछे चलेंगे।
तो सर, तो सर हम ये मान लें कि जो है आप सेल्फ डिपेंड होकर के आपकी पार्टी इलेक्शन में उतर रही है 2022 के।
सेल्फ डिपेंड शब्द मत कहिए, ये अहंकार और ईगो की बात मत करिए।
जी।
हम अकेले नहीं कुछ कर पाएंगे। मेरा अपना मानना है, मेरे जैसे अच्छी सोच के बहुत से लोग हैं।
जी, यानी आप उनको तलाशने में लगे हुए हैं अभी।
यस, हमारी आवाज़ वहाँ पहुँचेगी और हमारी आत्मा और हमारे हृदय को जब देखेंगे अंदर से झांक के तो आएंगे और हमसे बड़े होंगे तो हमसे आगे चलेंगे, हमसे छोटे होंगे तो हमसे पीछे चलेंगे।
जी। अगर आपको मुख्यमंत्री जी बुला करके और आपसे अगर जानना चाहे कि मतलब आप हमारे साथ चुनाव लड़िए या फिर जो है आपकी मंशा क्या है, तो आप उनसे कोई अपनी आ, क्या मंशा व्यक्त करना चाहेंगे?
मुख्यमंत्री अगर बुलाएंगे तो आ, हमारा कर्तव्य है और एक संवैधानिक पद है, हम उनके पास जाएंगे और विनम्रतापूर्वक कहेंगे कि हमारे आपके विचार मेल नहीं खाते और इसलिए आपके साथ चुनाव नहीं लड़ेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमसे बात करने के लिए आदरणीय अध्यक्ष जी। ये थे मानवीय भारत पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी, जिन्होंने बहुत ही स्पष्ट बातें अपने रखी कि आ, हम जो कर रहे हैं वो बहुत ही क्लियर है, हमारी विचारधाराएं, हम जातिगत और ये जो चुनाव में भ्रष्टाचार का जो मामला आता है कि शराब बंटते हैं और बहुत सारी चीज़ें होती हैं, करप्शन होता है, इनके हम बिल्कुल खिलाफ हैं और हम किसी भी पार्टी के साथ गठबंधन करने के मूड में नहीं हैं। मिलते हैं फिर से किसी के किसी खास के साथ, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। बहुत बहुत धन्यवाद।